Hello everyone and welcome to Artful Creation. जैसा कि हम जानते हैं क्रिसमस न्यू ईयर दोनों आने वाले हैं, तो अपने घर और स्कूल को डेकोरेट करने के लिए आज हम बनाएंगे स्नोफ्लेक्स। स्नोफ्लेक्स बनाने के लिए हम लेंगे plain white A four sheet. ये रेक्टेंगल शेप में है, तो सबसे पहले हम इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। इसको हम साइड से फोल्ड करेंगे इस तरीके से, और जो साइड का रेक्टेंगल शेप पेपर बच रहा है उसको हम काट के अलग कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमको एक स्क्वायर पीस मिल जाएगा। अब इस स्क्वायर पीस को हम हाफ में फोल्ड करके एक ट्रायंगल बना लेंगे। इसको हम दोबारा से फोल्ड करके एक छोटा ट्रायंगल बना लेंगे। और अब हम ध्यान देंगे जिस साइड से ये ओपन है, एक साइड से क्लोज है, एक साइड से ओपन है, जिस साइड से ये ओपन है उस साइड हम स्केल की मदद से लगभग आधे इंच की दूरी पर एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से।
और दूसरी साइड से हम इसमें कट्स लगाना स्टार्ट करेंगे। जो हमने लाइन ड्रॉ करी है बस उस लाइन तक, हमको बिल्कुल एंड तक कट नहीं करना है।
कट्स लगाते वक्त हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि सारे कट्स लगभग आधे इंच की दूरी पर हों। अगर आप ए फोर शीट से स्नोफ्लेक्स बनाएंगे तो लगभग पाँच से छः कट्स हम लगा सकते हैं। सारे कट्स लगाने के बाद हम केयरफुली जितने भी हमारे फोल्ड्स थे उनको आराम से धीरे-धीरे ओपन कर लेंगे। ओपन करते वक्त हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि कोई भी स्ट्रिप टूटे ना।
अब जो बिल्कुल मिडल से हम लोग इसको पेस्टिंग करना स्टार्ट करेंगे। एक ग्लू स्टिक की मदद से हम ऑल्टरनेट इनको पेस्ट करते जाएंगे। दोनों साइड के हम उठाएंगे कट्स जो हमने लगाए हैं स्ट्रिप्स, और ध्यान रहे एक एक छोड़ के हम लोग ऑल्टरनेट पेस्ट करेंगे। जो हम छोड़ रहे हैं वो हम इसको टर्न कर लेंगे और दूसरी तरफ से पेस्ट करेंगे। इस तरीके से ये ऐसा एक पैटर्न बन जाएगा। तो सेम मेथड से हम बाकी के भी जो हमारे इंडिविजुअल स्नोफ्लेक्स हैं वो बना लेंगे।
इसको कंप्लीट करने के लिए कम से कम पाँच इंडिविजुअल स्नोफ्लेक्स चाहिए होंगे, या आपको अगर ज़्यादा डेंस बनाना है तो छः स्नोफ्लेक्स बना लेंगे। तो इसी तरीके से सेम मेथड से हम पाँच या छः इंडिविजुअल स्नोफ्लेक्स बनाकर रेडी कर लेंगे और बाद में इन सबको हम स्टेपलर की मदद से जोड़ लेंगे। जब हमारे सारे स्नोफ्लेक्स रेडी हो जाएंगे तो हम सभी स्नोफ्लेक्स के एक साइड के एंड को पकड़कर एक हाथ से होल्ड कर लेंगे इस तरीके से, और स्टेपलर की मदद से इन सबको आपस में स्टेपल कर देंगे।
इसको हम आराम से टेबल पर रख के और स्प्रेड करके स्नोफ्लेक्स का शेप दे देंगे। और अब बीच का जो हमारा है, जो लास्ट स्ट्रिप हमने जोड़ रखी थी, उन सभी को आपस में स्टेपल कर देंगे। ध्यान रहे हमको सिर्फ एक साइड के एंड स्टेपल करने हैं, दूसरे साइड के हम एंड नहीं स्टेपल करेंगे, सिर्फ जो लास्ट स्ट्रिप थी हमारी उसको स्टेपल करते जाएंगे। तो लीजिए तैयार है हमारी पेपर स्नोफ्लेक्स। इसको आप आराम से क्रिसमस न्यू ईयर में डेकोरेट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक और तरीके की स्नोफ्लेक्स बनाना दिखाती हूँ। ये भी बनाने में बहुत ही आसान है। इसके लिए हम एक रेक्टेंगल या स्क्वायर पेपर को चौपड़ता यानी कि चार बार फोल्ड कर लेंगे और इसको हम जैसे हम पेपर फ्लावर बनाने के लिए कट करते हैं उसी तरीके से हम इसको कट कर लेंगे। और अब हम इसमें एकदम फाइन बारीक कट्स लगाएंगे, जैसे हम फेदर बनाने के लिए कट्स लगाते हैं या हम पेपर लीफ कट करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से हम इसमें एकदम बारीक कट्स लगा लेंगे। सारे कट्स लगाने के बाद हम इसको केयरफुली आराम से धीरे-धीरे ओपन कर लेंगे। तो देखिए ये एक आठ पत्तियों वाला बड़ा सा फ्लावर बन गया है। इसी तरीके से हम सेम साइज़ का एक और फ्लावर बना लेंगे। साथ ही हम दो छोटे साइज़ के भी स्नोफ्लेक्स फ्लावर बनाएंगे। जो हमने एक बड़ा बनाया था वो फुल ए फोर शीट से बनाया था, तो बाकी के फ्लावर्स हम एक ए फोर शीट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे और एक पार्ट से फ्लावर बनाएंगे। और एक और हम उससे भी छोटा फ्लावर बनाएंगे। जब हमने ए फोर शीट को स्क्वायर बनाने के लिए कट किया था तो जो साइड की जो स्ट्रिप बची थी, एक फ्लावर हम उस साइज से बनाएंगे। अब हम ये सारे जो स्नोफ्लेक्स फ्लावर हैं उनके सेंटर में थोड़ा-थोड़ा सा ग्लू लगाते जाएंगे और इनको पेस्ट करते जाएंगे। ध्यान रहे कि हमको सिर्फ सेंटर में ग्लू लगाना है। इन स्नोफ्लेक्स को और अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम इनके सेंटर में ग्लिटर फोम शीट के फ्लावर्स बनाएंगे। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं और आप चाहें तो घर पर भी फोम शीट से फ्लावर्स डिज़ाइन कट कर सकते हैं। तो लीजिए हमारे दूसरे स्टाइल की स्नोफ्लेक्स भी रेडी है।
और सबसे लास्ट में हम इन स्नोफ्लेक्स में प्लास्टिक रिबन या सैटन रिबन या आपके पास कुछ भी अवेलेबल ना हो तो आप नॉर्मल थ्रेड भी लगा सकते हैं, क्योंकि जब हम क्रिसमस या न्यू ईयर पे इनको अपने घर में डेकोरेट करेंगे तो हमको हैंग करने में आसानी रहेगी। जो स्नोफ्लेक्स हमने पहले बनाई थी उसमें भी हम इसी तरीके से स्ट्रिंग पेस्ट कर देंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारी वाइट पेपर की स्नोफ्लेक्स एकदम आसान तरीके से। चलिए मैं इनको आपको हैंग करके दिखाती हूँ। आप इन्हें आसानी से अपने घर में बना सकते हैं क्रिसमस या अपने बच्चे के स्कूल प्रोजेक्ट के लिए भी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.